Hello dear students, welcome back to my channel physics SPC, rotational motion का equation, a uniform thin rod of length L and mass M is bent at the middle point O as son of the figure, तो देखो यह की पूरी rod थी, इसका पूरी rod का mass M था और length L थी, इसे bent करते हैं middle में से, middle में से bent किया है, इसलिए इसका mass, इतनी rod का mass M by 2 और length L by 2, ऐसी इसका mass M by 2 और length L by 2, consider an axis passing through the through its middle point O, middle point O से पास और रही है and perpendicular to plane of the rod of the bend rod, छिके नों तो यहां से ऐसे axis पास कर रही है, plane के perpendicular यह plane होगी, तो यह आपका इसके perpendicular से पास और रही है, देखेंके तो इस rod के one end से पास और रही है, worm के length के perpendicular है, इसमें भी इस रोड के वन हैं एंड से पास हो रही है रोड के लेंग्ध के परपेंडिकुलर और वन हैंड से पास होने वाले एक्षास के आप मोमेंट पर ना से हमसे पूछे तो यह प्रेंग्द के परपेंडिकुलर और वानेंट से पास वने वाले इसके हैं हमें लावन होना चाहिए बन भाई थ्री एम एल उसके हैं लेकिन यह ध्यान रखना इस कुशिन में यहां पर रोड का मास एम है मास आफ रोड लेकिना मल्टिप्लेड भाई लेंग्ठ यह रोड का स्वेर ठीक है अब कर दो इसमें रोड नंबर वन और यह रोड टो पूरे सिस्टम का ओके अवाउट निकालें तो फस्ट रोड का प्लस सेकेंड रोड का फस्ट रोड का लिखें तो बन भाई थ्री अब पलस एम बाई टू है तो मेरे सुट इम बाई टू अर लेकड गए तो आप कल ले नहीं है संससी है दोनों को हैड कर लग नों तो बन भाई थृ इंटु एम बाई टू एल के सावट ग्लाई एक तो इसमें पहले उसके यह ओ पॉइंट के आवाउट मोमंट में से निकला है उम्हेद करता हूँ कि आपको इस रूर समझ में आया होगा पढ़ते रही है और खुश रही है थैंक यू पीजी कुशन का काफी इसकी जो चॉइस है खुशी है